नमस्कार, MP news cast में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दीप्ति भटनागर। आइए शुरुआत करते हैं दिन भर की कुछ खास खबरों के साथ।
कटनी जिले की ग्राम पंचायत उमरिया पान में सत्ताईस लाख बासठ हजार की लागत से गौशाला बनकर तैयार हो चुकी है। कई बार पंचायत में शिकायत करी जा चुकी है, पर जानवरों के विषय में सचिव सरपंच द्वारा कोई सुनाई नहीं। निर्माण कार्य पूरा होने के बावजूद लाइट फिटिंग का न होना लोगों में चर्चा का विषय बना हुआ है। बड़ी तादाद में मवेशियों का गलियों में, चौराहों में जमावड़ा लगे होने से सड़क से गुजरने वाले वाहनों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है और वहीं दूसरी ओर किसानों के खेतों को मवेशी नुकसान पहुंचा रहे हैं। मवेशियों के लिए गौशाला प्रारंभ न होने से मवेशी खुद ब खुद चलकर ग्राम पंचायत परिसर के ग्राउंड को ही गौशाला समझने लगे हैं। अब बेजुबान मवेशियों को क्या पता कि उनके लिए शासन द्वारा गौशाला का निर्माण करा दिया गया है, लेकिन कुछ जिम्मेदार लोगों की मनमानी के कारण लाइट फिटिंग का कार्य अधूरा होने के कारण उन्हें सड़कों पर दर बदर भटकना पड़ रहा है। आखिर कब तक आवारा घूम रहे मवेशियों को मिलेगी गौशाला में शरण? आखिर कब तक किसानों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा? शिकायतकर्ता किसान अटल ब्यौहार, पवन चौरसिया, शंकर बर्मन, प्रदीप तातु चौरसिया, बिहारी लाल यादव, राजेंद्र चौरसिया, राजू ठाकुर, अमर सिंह ठाकुर, अंशुल चौरसिया आदि की उपस्थिति रही। जब जिला सीओ से बात की गई तो उन्होंने बताया कि ठेकेदार को लाइट बोर्ड समरसेबल का पैसा दे दिया गया। ये ठेकेदार की लापरवाही। जिला सीओ ने बताया कि जनपद जियो ढीमरखेड़ा गौशाला के विषय में चर्चा की गई। जिला सीओ कटनी जगदीश चंद गोमे ने बताया। संवाददाता राजेंद्र कुमार चौरसिया, पान उमरिया, कटनी।
अपना पशुओं के लिए और यहाँ का किसान हूँ मैं, उमरिया पान का, और लगभग मैंने 25 एकड़ में किसानी की है, जिसमें 8-10 एकड़ में रोपा लगाया। और यहाँ जानवरों की स्थिति ऐसी है कि 24 घंटे जानवर हर खेत में रहते हैं और इसकी सूचना पंचायत को भी दी गई, अधिकारियों को भी दी गई, और ना किसान इसको कंट्रोल करते हैं, ना शासन ने इसकी कोई, ना कोई पंचायत ने इसकी प्रक्रिया अपनाई। और आज स्थिति ये है कि मैं भर नहीं कम, और ये गौशाला करीबन 27 लाख के आसपास की बनी हुई है और बनकर ये तैयार है। उसके बाद भी ना ग्राम पंचायत ना शासन के कोई सक्षम अधिकारी ये ओर ध्यान दे रहे हैं कि पशुओं की सही व्यवस्था यहाँ पर आकर हो तो लोगों की फसल भी बचे और उनकी लागत की भी व्यवस्था उस माध्यम से आ सकती है।
ठीक।
मैं प्रदीप चौरसिया पान उमरिया का नागरिक।
जी।
और पंचायत में कई बार शिकायत की गई कि हर चौगड्डे में, हर ग्राम में, हर बस्ती में गऊ की व्यवस्था की जाए, क्योंकि यहाँ पे सत्ताईस लाख की गौ व्यवस्था के लिए बनी पड़ी है गौशाला।
गौशाला।
इसका ना सरपंच ना सचिव ध्यान दे रहे हैं। कई बार बोलते हैं सीओ ना शासन के सख्त अधिकारी।
शासन के सक्षम अधिकारी।
हम लोग ने कई बार शिकायत की कि यहाँ पे आदमियों को रोपा गया है, चराई हो रही है, कोई सुनाई नहीं पंचायत द्वारा। यहाँ पे तो ये है कि जितना लूट सके तो लूटो, बाकी कोई व्यवस्था नहीं करना पंचायत वालों को।
यहीं का ग्राम निवासी हूँ। मेरा लगभग चार एकड़ में रोपा बोया था, जिसमें से आए दिन देखता हूँ तो उसमें जानवर पड़े रहते हैं। यहाँ नज़दीक में ही गौशाला का सत्ताईस लाख के करीब की बनी हुई है, परंतु उसका अभी तक कोई उपयोग नहीं हो पा रहा।
सत्ताईस लाख।
हमारा ग्राम पंचायत से कई बार और प्रशासन से भी ये निवेदन रहा है कि इसका जल्द से जल्द उपयोग किया जाए, जिससे हमारी खेती बच सके।
और शासन से।